मधुबनी के हरलाखी प्रखंड के खिरहर गांव स्थित धरोहरनाथ महादेव मंदिर में दो साधुओं की हत्या कर दी गई। दोनों के सिर धड़ से अलग कर दिए गए। मारे गए साधुओं की पहचान बासोपट्टी प्रखंड के सिरियापुर निवासी हीरा बाबा और भगवानपुर निवासी अंगद बाबा के रूप में की गई है। हत्या के बाद गांव में हड़कंप मच गया है। दोनों के शवों को पोस्टमार्टम के लिए भेजा जा चुका है। वैशाली के पातेपुर थाना क्षेत्र में भैंस नहलाने गई दो सगी बहन की पोखर में डूबने से दर्दनाक मौत हो गई। दोनों की मौत की खबर सुनते ही परिवार में कोहराम मच गया। घटना के कुछ देर बाद स्थानीय गोताखोरों की मदद से दोनों सगी बहनों के शवों को पोखर से बाहर निकाला गया। पुलिस ने शव को अपने कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए सदर अस्पताल हाजीपुर भेज दिया है। बेगूसराय में एक बहू ने अपनी सास की प्रेमी के साथ मिलकर गला दबाकर हत्या कर दी। सास की गलती ये थी कि वो अपनी बहू के अवैध संबंधों का लगातार विरोध किया करती थी। ये बात बहू को नागवार गुजरी और उसने सास को प्रेमी के साथ मिलकर रास्ते से हटा दिया। पुलिस ने आरोपी बहू और प्रेमी को गिरफ्तार कर लिया है। ये मामला छौराही थाना क्षेत्र के परोरा गांव का है। बेनीपट्टी अंचल के बररी पंचायत के बाजिदपुर गांव के वार्ड दो में तालाब में स्नान करने गए दो सगे भाइयों की डूबने से मौत हो गई। ग्रामीणों के प्रयास से दोनों शवों को तालाब से निकाला गया। इस संबंध में पुलिस व अंचल को सूचना दी गई है। डूबने की सूचना से पूरे गांव में मातमी सन्नाटा छाया है। वहीं परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। भोजपुर के चांदी थाना क्षेत्र के चांदी बहियारा रोड पर पैक्स अध्यक्ष के घर के सामने खड़ी स्कॉर्पियो चोर ले भागे। इसको लेकर पैक्स अध्यक्ष ने चांदी थाना में अज्ञात चोरों के खिलाफ मामला दर्ज कराया है। कोरोना संक्रमण के कारण एक तरफ जहां लोगों की जान खतरे में पड़ी हुई है, वहीं दूसरी ओर कुछ लोगों को चोरी और लूट में मजा आ रहा है। रांची के करमटोली चौक स्थित राम प्यारी ऑर्थो हॉस्पिटल की पार्किंग से एक बाइक की चोरी कर ली गई। इसे लेकर बाइक मालिक अविनाश कुमार सिंह ने लालपुर थाने में एफआईआर दर्ज कराई है। रांची के रातू थाना पुलिस ने दो आरोपियों को हथियार के साथ गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार अपराधियों में लालू डोम और मोहम्मद साजिद अंसारी शामिल है। दोनों रामगढ़ जिले के बरकाकाना इलाके के रहने वाले हैं। इनके पास से एक देशी कट्टा, दो गोली, दो मोबाइल फोन, एक ऑल्टो कार बरामद की गई है। रांची के रातू इलाके में बेखौफ चोरों ने बंद घर का ताला तोड़कर गहने और नकद चुरा लिया। करीब दो लाख के गहने और नकद डेढ़ लाख रुपए चोरी कर ली गई। ऐसे लेकर रातू थाने में एफआईआर दर्ज कराई गई है। नवादा के कोआकोल थाना क्षेत्र के महुलिया टांड जंगल से मिले अज्ञात युवक के शव की शिनाख्त नहीं हो सकी है। आशंका जताई जा रही है कि झारखंड में हत्या कर उसे यहां फेंका गया है। स्थानीय लोगों से सूचना मिलने पर युवक का शव बरामद किया गया है।
पलामू जिला मुख्यालय मेदिनी नगर के शहर थाना क्षेत्र में एक ही लड़के से शादी करने वाली दो बहनों में से पहली महिला की संदेहास्पद मौत हो गई। इस संबंध में महिला की मां के द्वारा पति के अलावा सौतन, सास, ससुर, देवर सहित छह के खिलाफ शहर थाना में मामला दर्ज करा गया है। पुलिस मामले की छानबीन कर रही है।